Hello and welcome to our YouTube channel आज मैं आपसे बात करूँगी एक बहुत ही जरूरी काम के बारे में अगर ये काम आप दिन भर में 5 मिनिट भी नहीं करते तो ये इतना पैसा कमाना, इतनी दंधोलत होना, गाड़ी बंगला होना सब व्यर्थ है वैसे तो इसे दिन भर में 15-20 मिनिट करना चाहिए पर 5 मिनिट करने पर भी ये अपना असर दिखाता है ज्यादा ना खीचते हुए आपको बता दूँ कि वो काम है meditation, ध्यान लगाना हो सकता है कि आपको meditate करना useless लगता हो पर मैं आपको बता दूँ कि meditate करने के इतने फायदे हैं जितने आपने सोचे भी नहीं होंगे पर ये फायदे लेने के लिए इसे सुभह शाम 2 बार 5-5 मिनिट के लिए करे कम से कम 5-5 मिनिट के लिए इसे आपकी brain power बढ़ेगी concentration power बढ़ेगी memory power बढ़ेगी efficiency कई गुना बढ़ेगी लेकिन अगर आप meditate नहीं करते तो ये सारे फायदे आपकी body को नहीं मिलेंगे उल्टा दिन बदिन धीरे धीरे brain power ability to think positive कम होती जाएगी जिसका असार आपकी body पर बिमारियों के रूप में दिखने लगेगा जो आपका धन कम करता जाएगा दीरे दीरे खर, गाड़ी, बंगला सब खराब लगने लगेगा meditate करना और भी जरूरी हो जाता है जब आप stressed रहते हों negativity से घिरे रहते हों लोग आपको समझते नहीं हों या आप दिन बे दिन अपने आपको कमतर आगते हों कई लोगों को ना तो meditation के बारे में पता है ना इसके फायदों के बारे में और ना ही इसे सही तरीके से करने के बारे में लोग समझते हैं ये ध्यान में बैठना फेले लोगों का या बड़े बूडों का काम है उन्हें meditation करना इतना फाल्तु लगता है कि वो अपने 5 मिनिट भी उसे नहीं देना चाहते आज का वीडियो एक awareness वीडियो है देखे योगा exercise करके आप खुद को physically fit तो बना सकते हैं लेकिन यदि मन को शान्द करने के लिए कुछ नहीं किया तो ये physical fitness ज्यादा लंबे समय तक साथ देने वाली नहीं meditation करने से इतने फायदे मिलते हैं जितने आपने सोचे भी नहीं होंगे सीधे तोर पर कहूं तो meditation ऐसी trick है जिसमें थोड़ा सा time लगा कर आप क्या कुछ नहीं कर सकते आप क्या क्या कर सकते हैं ये बताने से पहले मैं आपको बता दूँ कि meditation कई तरह से किया जा सकता है पर सबसे effective तरीका या method कह लीजिए वो है राज्योग meditation which is the king of all techniques of meditation क्योंकि इसमें ना सिर्फ positive बातों को positive लोगों को सोचते हैं बलकि इसमें negative thoughts और लोगों को भी सोचकर उन्हें positive thoughts में convert किया जाता है जैसे मान लीजिए मेरी एक friend ने मेरे call का जवाब नहीं दिया ना मुझे call back किया तो मुझे बुरा लगना जाहिर है यदि राज्योग meditation में कर रही हूँ और करते हैं वक्त ये खयाल आता है तो मैं अपने इस thought को बिलकुल avoid नहीं करूँगी बलकि अपने thought को positive thought में convert करूँगी जैसे खो सकता है मेरी friend उस वक्त कहीं busy हो या उसका phone उसके पास ना हो या किसी और वज़े से वो मेरा call नहीं ले पाई हो या नहीं call back कर पाई हो ये मैंने बहुत छोटा सा example दिया है बस यही करना होता है राज योग meditation में अपनी negative feelings को, negative thoughts को जो लोग आपकी life में negativity फिलाते हैं उनको भी, उनके thoughts को भी positivity में convert करना कहने में जितना असान लगता है असल जिन्दगी में ये करना कहीं ज्यादा मुश्किल है लेकिन ना मुम के नहीं धीरे धीरे practice करने से हम अपनी feelings, emotions पर control पा लेते हैं रोज दिन के 5 minute दे कर ऐसा किया जा सकता है अब बात करते हैं कि इससे आप क्या-क्या नहीं कर सकते या क्या-क्या कर सकते हैं राजयोग meditation से हम memory and concentration power को कई गुना बढ़ा सकते हैं इससे हम stress कम कर सकते हैं stress जब कम होता है तो negative thoughts कम होने लगते हैं जब negative thoughts कम होने लगते हैं तो mind ज्यादा clear और focused होता है जब mind clear and focused होता है तो منzil भी करीब लगने लगती है और रिष्टों में दूरियां भी कम होने लगती है मतलब हमारे रिष्टे healthy होने लगते हैं जब रिष्टे healthy होने लगते हैं तब हम भी healthy रहते हैं और जो चीज पहले मुश्किल नजर आ रही होती है वो आसान होने लगती है नकरात्मक सोच हमारी उर्जा को खाती है नकरात्मक सोच वाले व्यक्तियों की लाइफ में ना तो कोई खुशी का अनुभव होता है ना ही कहीं प्रसनता का एहसास उन्हें हर चोटा सा चोटा काम भी मुश्किल नजर आता है पहार जैसे नजर आता है वहीं सकरात्मक व्यक्तियों की जीवन में उर्जा बरकरा रहती है उन्हें आप बड़े से बड़ा काम भी दे दीजिए तो भी वो उसे खुशी खुशी मुस्कुराते हुए कर लेंगे चाहे कोई वज़े हो या ना हो उन्हें हर बात में प्रसनता का एहसास होता है जरा सोच कर देखिए आपने ऐसे कितने लोगों को देखा है जो पूरे पॉजिटिव सोच के साथ जीते हैं और इतने चीरफुल और एनरजेटिक रहते हैं खुश मिजाजी उनके खून में होती है वहीं दूसरी और जो लोग नकरात्मा की आदुखी परिशान रहते हैं वो हमसे कभी कबार भी मिलें तो भी हमें उनसे मिलना अच्छा नहीं लगता उनसे मिलकर हमें अच्छा महसूस नहीं होता तो बस अब आप भी सोच लेजे आपको किस ओड जाना है ध्यान लगाने का फायदा यही होता है कि हम अपनी सोच पर काबू पा सकते हैं उसे मन चाहिए दिशा में रहा दिखा सकते हैं Meditation करने से हमारे अंदर जो भी नकरात्मक्ता होती है वो सकरात्मक्ता का रूप ले लेती है और जीवन खुशाल होता है इसलिए meditate करिए खुद भी खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और दूसरों को भी खुश रखी